नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rinky Education में। सीजी टेट छत्तीसगढ़ टेट के पेपर वन और सीजी टेट के पेपर टू के डिटेल सिलेबस को डिस्कस करेंगे कि किन किन टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कौन कौन से सब्जेक्ट आने वाले हैं और उन सब्जेक्ट के कौन कौन से टॉपिक से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सभी बातों के ऊपर डिस्कस करेंगे। सीजी टेट के पेपर वन के बारे में, सीजी टेट के पेपर टू के बारे में डिटेल्ड डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ टेट के बारे में। और कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको सीजी टेट की जितनी भी आगे की जानकारी हैं वो सबसे पहले मिलती रहें। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें ताकि आप हमें मोटिवेशन मिलता रहे और आगे वीडियो निरंतर आती रहे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं जो सीजी टेट वन के लिए, ठीक है, जो छत्तीसगढ़ का टेट वन होगा उसके सिलेबस के बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले जो बाल विकास आएगी वो तीस अंकों के तीस प्रश्न होंगे, जिसमें हम डिटेल्ड डिस्कस करते हैं, ठीक है। बाल विकास के तीस प्रश्न आएंगे पेपर वन में, सी सीजी टेट के पेपर वन में, जो पहली से पाँचवीं कक्षा के लिए होता है, ठीक है। और उसके बाल विकास का परिचय सात सात आपके अंक होंगे, बाल विकास के पहलू सात अंक होंगे, सात अंकों के पूछा जाएगा। शिक्षा एवं संज्ञान का विकास नौ अंकों का पूछा जाएगा और विशेष आवश्यकता वाले बच्चे ये सात अंकों का पूछा जाएगा। और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आएगी आपकी हिंदी। पेपर वन की हिंदी के बारे में डिस्कस करते हैं तो तीस अंकों के तीस प्रश्न होंगे, जिसमें वर्ण विचार तीन का, शब्द विचार चार मार्क्स का, शब्द रचना चार मार्क्स की, पद पद वेद तीन मार्क्स के, वाक्य परिचय तीन मार्क्स का, रचना चार मार्क्स की, बच्चों का भाषाई एवं विकास प्रक्रिया तीन मार्क्स का, बच्चों की में भाषाई क्षमता एवं उनका विकास तीन मार्क्स का, मूल्यांकन तीन मार्क्स का। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं इंग्लिश के लिए, ठीक है, जो आपकी भाषा टू है, इंग्लिश पेपर वन कक्षा एक से लेकर पाँच तक के हम यहाँ पे सिलेबस के बारे में डिस्कस करते हैं। जो उनमें एक पैसेज आएगा, कंप्रीहेंशन आएगा, ठीक है, ये पैसेज होगा जिसमें पंद्रह क्वेश्चन होंगे, कंप्रीहेंशन के चार क्वेश्चन होंगे और ग्रामर, देखिए पैसेज में से ही ग्रामर निकाली गई है, उसके चार मार्क्स होंगे, वोकैबुलरी आएगी आपको चार मार्क्स होंगे। उसके बाद ये तो आपकी ग्रामर चार मार्क्स की आएगी, चार मार्क्स की वोकैबुलरी आएगी, कंप्रीहेंशन चार मार्क्स का आएगा, टोटल पंद्रह मार्क्स का कंप्रीहेंशन आएगा, जिसमें से ही कंप्रीहेंशन, ग्रामर, वोकैब दोनों निकाल दी जाएगी। उसके बाद पैडागोजी होगी, ठीक है, जो आपकी पंद्रह मार्क्स की होगी, लैंग्वेज एंड डेवलपमेंट, ठीक है। उसके बाद हम गिनत की बात करते हैं, जो कक्षा पाँच एक से लेकर पाँच तक और सी जी टेट वन के लिए है। तीस अंकों के तीस प्रश्न होंगे। गिनत की प्रकृति सात का, गिनत सीखना व सिखाना व आकलन सात मार्क्स का, दशमलव प्राणी और सोलह, ये तो आपका सात सात चौदह का होगा और सोलह का ही आपकी इकाई तरी में जो अन्य मैथ होगा, दशमलव प्रणाली, संख्याएं, भिन्न, साधारण भिन्न, दशमलव भिन्न, संख्यात्मक व्यंजकों का समीकरण, जो समीकरण होते हैं आपके L C M S C F, औसत प्रतिशत, साधारण ब्याज, प्रॉफिट लॉस और अनुपात, समानुपात, चाल, समय, दूरी, ठीक है, समय, कार्य, मजदूरी, एक एक नियम, क्षेत्रफल तथा प्रमाण, आयतन और समय, ये सारे ये आपके होंगे। उसके बाद E W E E V S होगी आपकी, इन्वायरमेंट साइंस होगी, पर्यावरण अध्ययन होगा, तीस अंकों के तीस प्रश्न होंगे और ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। पर्यावरण को समझना तीन मार्क्स, पर्यावरण के बारे में बच्चों की समझ चार मार्क्स, पर्यावरण के अध्ययन को क्यों पढ़ाएं तीन मार्क्स, पर्यावरण का अध्ययन शिक्षा शास्त्र चार मार्क्स, पर्यावरण का अध्ययन कक्षा विधियां चार मार्क्स, परिवार चार मार्क्स, ठीक है। और पारिस्थितिक तंत्र चार मार्क्स, अपने शरीर की देखभाल चार मार्क्स का आएगा। और उसके बाद ये है आपका पेपर टू के बारे में सिलेबस डिस्कस करते हैं, जिसमें तीस क्वेश्चन होंगे बाल विकास के तीस मार्क्स के लिए, जिसमें पंद्रह का होगा बच्चों का विकास, ठीक है, पंद्रह मार्क्स का होगा बच्चों का विकास। समावेशी शिक्षा होगी पाँच मार्क्स की, सीखना वह शिक्षा शास्त्र दस मार्क्स का होगा। उसके बाद होगी आपकी हिंदी, हिंदी में वर्ण विचार पाँच मार्क्स के, शब्द विचार छः मार्क्स के, पद व पदभेद पाँच मार्क्स के, दो मार्क्स का वाक्य परिचय विराम चिन्ह दो मार्क्स के, मुहावरे व लोकोक्तियाँ चार मार्क्स की और अपठित गद्यांश तीन मार्क्स का, भाषाई कौशल तीन मार्क्स का होगा। उसके बाद इंग्लिश आएगी, जिसमें पैसेज आएगा आपका पाँच मार्क्स का, ठीक है, और कंप्रीहेंशन आएगा पाँच मार्क्स का, ग्रामर तीन मार्क्स की, वोकैब दो मार्क्स का। उसके बाद पैसेज एक पोइम से आएगा पैसेज, एक प्रोस पैसेज आएगा, अनसीन पैसेज जिसे हम प्रोस पैसेज कहते हैं वो आएगा। एक आएगा आपका पोइम वाला पैसेज जो अनसीन पोइम पैसेज आएगा with question, comprehension, grammar, बलवर जो वर्बल एबिलिटी होती है, कंप्रीहेंशन आएगा तीन मार्क्स का और वोकैब आएगी आपको दो मार्क्स की। तो ये आपका एक जो टोटल दो पैसेज होंगे पंद्रह मार्क्स के, ठीक है, five three two three two, ठीक है। उसके बाद पैडागोजी होगी पंद्रह मार्क्स की, तो दो पैसेज पंद्रह मार्क्स के, पैडागोजी पंद्रह मार्क्स की, ये इंग्लिश का है। उसके बाद अगर आप, ठीक है, अगर आप गणित व विज्ञान के लिए, मैथ और साइंस के लिए आप देना चाहते हैं तो उसके लिए देखिए ये आपको द्वितीय पेपर में जो मैथ और साइंस आएगा वो तीस मार्क्स का आएगा और एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे तीस मार्क्स के, ठीक है। गिनती की प्रकृति पाँच मार्क्स का, ये समय चाल औसत पाँच मार्क्स के, रेखा कोण पाँच मार्क्स के, और संजीव निर्जीव छः मार्क्स के, संख्या की जो पाँच मार्क्स की आएगी, और बल व गति, ठीक है। ये विद्युत, ये सभी चैप्टर लगभग साइंस के तो यहाँ पे मिल जाएंगे आपको, ठीक है। उसके बाद आपका जो सिलेबस है वो है सामाजिक अध्ययन, ठीक है। अगर आप सामाजिक अध्ययन के साठ अंकों की होगी, साठ क्वेश्चन होंगे, जिसमें आप ये देख सकते हैं मुगल साम्राज्य, भक्ति व सूफी आंदोलन, ब्रिटिश शासन, भारतीय संविधान, व्यवस्था और कार्यपालिका, न्यायपालिका संरचना, भारतीय समाज, ठीक है। ये आपके आएंगे पूरे के पूरे क्वेश्चन। पृथ्वी की मिट्टी, पृथ्वी के प्रमुख घटक, भारत का अध्ययन, छत्तीसगढ़ का भूगोल व संसाधन, छत्तीसगढ़ का इतिहास व संस्कृति और शैक्षणिक मुद्दे, ठीक है। ये आपका ये आपका सिलेबस है तो पूरे का पूरा, ठीक है। और अगर आपको अभी भी कोई डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड तो कृपया कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया कर लीजिए ताकि आपको हमारी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।